नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं MP News और मैं हूं आपके साथ दिव्या विजयवर्गीय। अब आपके घर भी बीजेपी का फोन आ सकता है। जी हां, अगर आपने भी बीजेपी की सदस्यता प्राप्त करने के लिए डेढ़ माह पहले मिस कॉल दिया था तो ध्यान रहिए कि आपके पास बीजेपी फोन कर सकती है। जी हां, आप एक नई तरीके का जो है बीजेपी कार्यकर्ताओं ने नया रूट अपनाते हुए जो है कदम बढ़ाए हैं। चौथी बार सत्ता में काबिज होने के लिए नए पैतरे आजमाए जा रहे हैं बीजेपी द्वारा और उसी में एक नया पैतरा है वो ये कि अब बीजेपी कार्यकर्ताओं द्वारा उन लोगों तक पहुंचा जाएगा, उन लोगों को फोन किया जाएगा जिन लोगों ने डेढ़ माह पहले बीजेपी की सदस्यता प्राप्त करने के लिए मिस कॉल दिया था। क्या है पूरी जानकारी, बात करते हैं। हमारे साथ जुड़ चुके हैं MP News के संवाददाता युवराज। युवराज, बीजेपी की तरफ से नया कदम उठाया गया है चौथी बार सत्ता पर काबिज होने के लिए, लोगों से और जुड़ने के लिए, ये क्या है पूरा मामला?
जी हाँ दिव्या, निश्चित तौर पे मैं आपको बता दूं कि अब madhya pradesh में विधानसभा चुनाव होने में अब कुछ ही माह बचे हैं और ऐसे में भी आचार संहिता लगने में भी अब कुछ ही दिन बचे हैं। ऐसे में बीजेपी अब कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती है प्रचार प्रसार में। आपको बता दूं कि बीजेपी ने डेढ़ माह पहले एक मिस कॉल वाला सिस्टम शुरू किया था, जिसमें कि तकरीबन 12 लाख लोगों ने मिस कॉल मारकर बीजेपी की सदस्यता ग्रहण की थी, जिसके बाद ठीक डेढ़ माह बाद अब बीजेपी ने नया फॉर्मूला अपनाया है और उन्होंने ये कहा है कि अब इन सभी 12 लाख लोगों को वो धन्यवाद और आभार व्यक्त करेंगे और बीजेपी की नई नीतियों से अवगत कराएंगे। आपको बता दूं कि बीजेपी ने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए एक, एक तरीके से कम समय में ज़्यादा लोगों से मिलने का नया तरीका अपना लिया है, जिसके तहत काफ़ी कम समय में वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में अपनी पहुंच बना सकती है। वहीं आपको बता दूं कि एक तरीके से कॉल मिस कॉल मारकर सभी जो कार्यकर्ता थे वो ज़मीनी तौर पर नहीं आ पाते थे, जिसके बाद बीजेपी ने ये चाहती है कि जितने 12 लाख लोग जो नए सदस्य बने थे बीजेपी के, वो सभी ज़मीनी तौर पर आए और आंदोलनों में शिरकत करें ताकि बीजेपी कार्यकर्ताओं की संख्या बढ़े। वहीं आपको बता दूं कि इसके लिए वार्ड लेवल और बूथ लेवल पर नई नई मंडलियां बनाई गई हैं बीजेपी के द्वारा। तकरीबन 50-50 कार्यकर्ताओं का झुंड बनाया गया है, जो कि हर एक कार्यकर्ता तकरीबन 100 लोगों को फ़ोन लगाएगा और इसके लिए 19 अगस्त एक तारीख तय की गई है। 19 अगस्त के दिन तकरीबन 12 लाख लोगों को फ़ोन किया जाएगा।
तो अपने आप में एक बड़ा आंकड़ा यहां पर देखा जा रहा है, 10 से 12 लाख लोगों को एक ही समय पर एक ही दिन जिन लोगों ने मिस कॉल किया था उन लोगों को बीजेपी कार्यकर्ताओं द्वारा फोन किया जाएगा। पर युवराज, अगर प्रैक्टिकली देखें तो ये अपने आप में एक ये बड़ा मिशन यहां पर देखने को मिल रहा है। बीजेपी कार्यकर्ताओं के लिए ये बड़ा मिशन अपने आप में है कि एक ही समय में इतने सारे लोगों को आखिर फोन कैसे किया जाएगा, किस तरह से इसकी रूपरेखा जो है वो तैयार की गई है? ऐसे में जो हमारे नगर अध्यक्ष बनाए गए हैं गोपी कृष्ण नेमा जी, क्या उनके नेतृत्व में क्या-क्या तैयारियां हो रही हैं और आखिर कौन सी ऐसी प्लान्स हैं जिनको लेकर बीजेपी कार्यकर्ता इस तरीके के कम समय में इस तरीके के बड़े मिशन को अंजाम देने के लिए निकल पड़े हैं?
जी हाँ दिव्या, मैं आपको बता दूं कि इन दिनों जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो ज़मीनी तौर पर तो प्रचार प्रसार करती है, साथ में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का भी इस्तेमाल किया जाता है। फेसबुक और व्हाट्सएप पे बाकायदा आईटी सेल बनाए गए हैं जो कि प्रचार प्रसार करने में व्यस्त रहते हैं। और ऐसे में जब कुछ ही दिनों पहले नगर अध्यक्ष के तौर पर गोपी कृष्ण नेमा को बनाया गया था, जिसके बाद गोपी कृष्ण नेमा ने लगातार मीटिंग ले रहे हैं कार्यकर्ताओं की और उन्होंने ही एक नया फॉर्मूला अपनाया है और उन्होंने कहा है कि वो एक CALL CENTRE बनाएंगे जो कि 19 अगस्त के दिन यही CALL CENTRE से तकरीबन 12 लाख लोगों को फ़ोन कॉल किया जाएगा। और ये जो 12 लाख लोग हैं ये indore संभाग के नए सदस्य हैं जो कि एक मिस कॉल दे के बीजेपी के सदस्य बने थे और इन 12 लाख लोगों को जो बीजेपी की नीतियां हैं वो समझाई जाएगी और सभी कार्यकर्ता इन नए सदस्यों को स्वागत करेंगे। और आपको बता दूं कि वो चाहते हैं कि ये जो कार्यकर्ता हैं ये ज़मीनी तौर पर आए सामने और बीजेपी को मजबूत करें। एक तरफ तो Shivraj Singh Chouhan जन आशीर्वाद यात्रा भी निकाल रहे हैं और दूसरी तरफ Shivraj Singh Chouhan टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार प्रसार करने में लगे हुए हैं। ऐसे में ऐसा लगता है कि Shivraj Singh Chouhan लगातार चौथी बार ये चाहते हैं कि वो सत्ता पर काबिज हो और इसके लिए वो दिन रात प्रचार प्रसार में लग गए हैं। एक तरीके से आचार संहिता आने में अब कुछ ही माह बचे हैं, ऐसे में बीजेपी अब कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती है। और वहीं जो कांग्रेस है वो ऐसा लगता है कि कांग्रेस के जो स्टार प्रचारक है Jyotiraditya scindia और जो उनके दूसरे जो प्रदेश अध्यक्ष हैं कमलनाथ, वो टेक्नोलॉजी का कम इस्तेमाल करते हुए ज़मीनी तौर पर डोर टू डोर प्रचार प्रसार में ज़्यादा लगे हुए हैं।
बिल्कुल, तो यहाँ पर ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि एक पंथ दो काज, क्योंकि यहाँ पर एक तरफ देखने को मिल रहा है कि Shivraj Singh Chouhan के नेतृत्व में जन आशीर्वाद यात्रा निकाली जा रही है, वहीं बीजेपी कार्यकर्ताओं द्वारा इस तरीके का नया जो सोशल मीडिया का सही तरीके से उपयोग जो है वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि एक समय पे इतने सारे लोगों को जो है फोन कॉल करके उनका धन्यवाद दिया जाएगा, उन लोगों का जिन्होंने सदस्यता ली थी बीजेपी की और ग्राउंड लेवल पर यानी कि जमीनी स्तर पर उनसे जुड़कर जो है वो उनको बीजेपी में शामिल किया जाएगा, बीजेपी के साथ में कंधे से कंधा मिलाकर काम किया जाएगा। तो अपने आप में ये बड़ा अनूठा जो है पूरा मामला है और इसकी शुरुआत जो है वो indore से हुई थी। युवराज, पूरी जानकारी देने के लिए धन्यवाद। बने रहिएगा हमारे साथ और आप सब भी देखते रहिए MP News. नमस्कार।